Hello everyone, welcome to SSC abhinay maths. सभी स्टूडेंट्स का यहाँ पे बहुत बहुत स्वागत है। एक बार मुझे ये बताएंगे कि ऑडियो वीडियो सब क्लियर है कि नहीं, ताकि हम यहाँ पे सभी स्टूडेंट्स फिर मिलके साथ पे सेशन को स्टार्ट कर सकें। तो ऑडियो वीडियो बताएंगे सभी बच्चे क्लियर है कि नहीं। जल्दी से एक बार वीडियो को शेयर कर देंगे ताकि बाकी स्टूडेंट्स भी आके adjective प्रैक्टिस यहाँ पर करें adjective की। आज का सेशन कोई भी स्टूडेंट अटेंड कर सकता है, चाहे उसने मुझसे adjective पढ़ा है चाहे नहीं पढ़ा है, कोई भी आज का सेशन अटेंड कर सकता है। एक बार जल्दी से बच्चे जुड़ जाएंगे, ऑडियो वीडियो बताएंगे क्लियर है। तो आज के सेशन में हम धमाकेदार प्रैक्टिस करने वाले हैं adjective की। काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ पर सॉल्व करेंगे। और गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो भाई सभी? सब कुछ क्लियर है? बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। तो अच्छे से रिवीजन करके आए हो या नहीं आए हो, जल्दी से पहले ये बताओ। तो बच्चे रिवीजन करके आए हैं अच्छे से? जितना adjective आप लोगों ने पढ़ा है अच्छे से उसको रिवाइज करके आए हो, बताओ फटाफट से। तो adjective जो पढ़ाया है सब रिवीजन करके, मैंने बोला था कि प्रैक्टिस सेशन में रिवीजन रिवीजन अच्छे से करके आना, पूरा adjective चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ के आना, तो क्वेश्चन करने में और अच्छा लगेगा और आपको कॉन्फिडेंस आपका बढ़ेगा कि हाँ हम क्वेश्चंस बना पा रहे हैं। ठीक है, तो जल्दी से बताओ। नहीं, ए टू जेड बैच तो कंप्लीट कर बिल्कुल करेंगे, इसके बाद एडवर्ब पढ़ेंगे अब, ठीक है, और सभी चैप्टर्स करेंगे। लेकिन मैं ये सोच रही थी कि जैसे कि बच्चों बच्चे कह भी रहे थे कि मैम एम टी एस का एग्ज़ाम आ रहा है अभी, सी जी एल प्रीलिम्स से पहले पहले तो ऑब्वियसली आपका ये बैच कंप्लीट हो, हो जाएगा, लेकिन अभी कुछ बच्चों का एम टी एस का एग्ज़ाम भी है लास्ट नेक्स्ट मंथ, तो कुछ बच्चे ये बोल रहे थे कि मैम एम टी एस के एग्ज़ाम से पहले पहले ना आप नरेशन वॉइस करा दो, उससे क्या होगा, नरेशन वॉइस से तो बच्चों फिक्स है कि क्वेश्चन आना ही आना है, है ना। यहाँ से तो आए ना आए कुछ गारंटी नहीं है इस बात की, हो सकता है आप adjective पढ़ रहे हैं क्वेश्चन नाउन से आ जाए, तो कुछ पता नहीं है, सब कुछ ही पढ़ना पड़ता है मतलब। लेकिन ये दो चैप्टर ऐसे हैं, नरेशन और वॉइस, जहाँ से कंफर्म है कि क्वेश्चन आना ही आना है, है ना। तो इसीलिए ये दो चैप्टर्स मैं सोच रही हूँ कि आप लोगों की पहले करवा देती हूँ, है ना, एम टी एस से पहले पहले, ताकि मैं आप लोगों को यहाँ पे पूरा करा दूँ और उसके बाद फिर आप अपनी प्रैक्टिस कर लें, और एटलीस्ट इन दो चैप्टर्स से तो आप लोगों का क्वेश्चन गलत ना हो, क्योंकि यहाँ से तो फिक्स है कि क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो अगर नरेशन वॉइस इन दो चैप्टर्स पे अच्छी कमांड बना लेंगे आप, तो एटलीस्ट इन दोनों चैप्टर्स से क्वेश्चन गलत करके नहीं आओगे, राइट। तो मैं सोच रही हूँ कि जब करना तो है ही, बाद में भी करना है और पहले भी करना है, तो इसको हम एडजेक्ट नरेशन और वॉइस को पहले कर लेते हैं एम टी एस के एग्जाम से, ताकि आप लोगों की हेल्प हो सके, है ना।
क्लियर है ना? हाँ, तो ऐसा ही कर लेंगे फिर। पहले आप लोगों को नरेशन वॉइस करा देंगे, पूरे उसके कॉन्सेप्ट समझते हुए कि भाई किसमें किस किस तरह से चेंजेस किए जाते हैं, तो पूरा वो समझते हुए यहाँ पे स्टार्ट कर लेंगे नरेशन वॉइस, देन फिर हम आगे की चीज़ों को बढ़ा सकते हैं। चंद्र प्रकाश कह रहे हैं कि मैम टाइम देखो, टाइमिंग बच्चों अभी यही रहेगा क्योंकि क्लास डेली की है ना आपकी, तो छः बजे पॉसिबल नहीं है। साइंस की भी ए टू जेड बैच में डेली हो गई है, इंग्लिश की भी डेली हो गई है, तो इसीलिए वो शाम का फिर स्लॉट डेफिनेटली फ्री करना था, तभी यहाँ पे सुबह शिफ्ट करा के ही आपकी क्लास रोज़ हो सकती थी। तो आप लोग जानते हैं कि ए टू जेड बैच में पहले ऑल्टरनेट डेज पे होती थी, अब रोज़ क्लास हो रही है, इसलिए मॉर्निंग में आप लोगों का टाइम यहाँ पे शिफ्ट किया है ताकि दोनों क्लासेस रेगुलर चल सके, है ना। चलो गुड मॉर्निंग भाई, शुरू करते हैं सेशन यहाँ पे। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तो यहाँ adjective का सेशन शुरू करते हैं। आज की क्लास में हम करेंगे adjective की प्रैक्टिस। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर ये रहा, इनफैक्ट फर्स्ट और सेकंड दोनों एक साथ रहे। चलो बताओ फटाफट से कि जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें क्या एरर है। जल्दी से बच्चे जुड़ेंगे, आज का सेशन बहुत ही शानदार होने वाला है। किसी ने कहीं से भी adjective पढ़ा है तब भी वो यहाँ पे प्रैक्टिस कर सकता है adjective की, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे जल्दी से बच्चे जुड़ के बताएंगे। हाँ, नरेशन वॉइस करा देंगे, डोंट वरी। बताओ, the two ministers shouted at one another in public, sentence में क्या एरर है, कौन से पार्ट में एरर है? बच्चों ए बी सी डी नहीं करना है, आप लोग जानते हो मैं क्लास के नॉर्म से ना, तो ए बी सी डी नहीं करना है। ए बी सी डी के साथ साथ रीज़न भी बताना है कि मैम इस पार्ट में गलती है और ये गलती है, साथ में जो रीज़न है उसको लिख कर भेज देंगे, ठीक है, कि ये वाला गलत है। चलो फर्स्ट में बताओ पहले क्या एरर है, बताइए, पढ़ लीजिए अच्छे से, ये लीजिए पढ़ो और बताओ कि फर्स्ट क्वेश्चन में क्या एरर है। अभी बच्चे जल्दी से बताएंगे। साइंस शाम को छः बजे चलती है, इंग्लिश सुबह दस बजे चलती है, Monday to Saturday. Very nice. तो बच्चों दो लोगों के लिए टू मिनिस्टर्स हैं यहाँ पे, और दो के लिए हम यूज़ करते हैं, ठीक है, दो के लिए हम यूज़ करते हैं वन अनदर का नहीं, ईच अदर का यूज़ किया जाता है। ईच अदर को हम दो के लिए यूज़ करते हैं, वन अनदर का दो से ज़्यादा के लिए करते हैं। तो यहाँ पे वन अनदर नहीं आएगा, दो मिनिस्टर्स की बात है, इसीलिए यहाँ पे ईच अदर का यूज़ किया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आप लोगों की बी पार्ट में एरर हो जाएगी, करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, in many respects both the sisters are every similar characters but the eldest have more spirit and determination. बताइएगा सेंटेंस के अंदर क्या एरर है।
Thank you so much Ashu, thank you so much. बहुत सारे बच्चे हैं जो बाद में भी क्लास सेशन को देखते हैं और पसंद भी कर रहे हैं, थैंक यू सो मच। आप लोग पढ़ते रहिए बच्चों, अच्छा अच्छा कंटेंट हम देंगे आप लोगों को, डोंट वरी, है ना। प्रैक्टिस सेशन भी कराते हैं हर एक चैप्टर के बाद आप लोगों को, जैसे हम थ्योरी करते हैं, थ्योरी के बाद फिर प्रैक्टिस भी करते हैं, पर मैं कंडीशन ये डालती हूँ कि बच्चों पढ़ के आना है बस, तभी प्रैक्टिस सेशन करने का फ़ायदा है, है ना। पढ़ के आओ तो प्रैक्टिस सेशन करना में, करने में आप लोगों को और मज़ा आएगा। बताओ क्या एरर है सेंटेंस में, बताइए। तो यहाँ पे ए, अ, बच्चे स्टूडेंट आंसर कर रहे हैं कि मैं देखो बच्चों दो सिस्टर्स की बात है ना, बोथ द सिस्टर्स यहाँ पे लिखा है, तो जब दो सिस्टर्स की बात है यहाँ पे तो उस सेंस में यहाँ पे आप लोगों का एल्डेस्ट नहीं आएगा, क्योंकि जब हम बात दो की करते हैं तो उस केस में आती है आप लोगों की कंपैरेटिव डिग्री। तो जिन भी स्टूडेंट्स ने यहाँ पे बी आंसर किया है, वेरी नाइस, प्रथम का आंसर एकदम सही है। जिन भी बच्चों ने यहाँ पे बी आंसर किया है, अंकिता का आंसर एकदम सही है। अच्छा, आर-, आरफुल कह रहे हैं मैम सा-, साइड हो जाइए, ठीक है, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं साइड हो जाऊंगी। तो यहाँ पे आप लोगों का एल्डर आ जाएगा। जब भी बताया था ना दो लोगों की बात कर रहे हैं तो उस केस में कंपेयर सब कुछ बच्चों आपके नोट्स में है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है नोट्स के साथ साथ, और अगर आप रिविजन करके आए हैं, सब पढ़ के आए हैं तो और अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए, चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ आएंगी। नेक्स्ट देखो, according to studies not more than five percent of education loan taken by students are overdue. चलो पढ़ो और बताओ कि सेंटेंस के अंदर क्या एरर है, बताओ। इट्स ओके सुशील, बताओ बच्चों क्या आंसर है यहाँ पे, सभी बच्चे आंसर करेंगे। चंद्र प्रकाश कह रहे हैं हम पढ़ के नहीं आए, कोई बात नहीं, ट्राई करो आंसर करने की, फिर भी बताओ, देखते हैं कितने बच्चे सही आंसर करते हैं।
देखो बच्चों यहाँ पे आप लोगों की गड़बड़ क्या है, देखो लॉन, लॉन क्या है, नाउन है, समझने की कोशिश करना। लॉन्स क्या है, नाउन है। नाउन के साथ क्या आना चाहिए, adjective आना चाहिए। सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों को बहुत कुछ सिखा के जाएंगे। जो बच्चे यहाँ पर तैयारी कर रहे हैं, सीजीएल नेक्स्ट प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं या मेंस की तैयारी कर रहे हैं, उन लोगों के लिए भी क्वेश्चंस बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छा आप लोगों को सिखा कर जाएंगे यहाँ से। तो according to studies not more than five percent of education loans नहीं होगा, एजुकेशनल लॉन्स होगा, क्योंकि लॉन यहाँ पे हो जाएगा आप लोगों का नाउन, और जो नाउन को क्वालिफाई करता है वो क्या होता है आप लोगों का adjective. तो इसलिए यहाँ पे मुझे एजुकेशन तो नाउन हो गया, मुझे यहाँ पे adjective की ज़रूरत है, तो मैं इसको एजुकेशनल बनाऊंगी। देखो नाउन को क्वालिफाई कौन करता है, adjective, तो मुझे इसको एजुकेशनल करना पड़ेगा, तब ये आपका सही हो जाएगा। तो कौन से पार्ट में एरर है, बी पार्ट में एरर है। एजुकेशन नहीं, दो दो नाउन हो जाएंगे, नहीं तो एक साथ आप लोगों को वहाँ पर एजुकेशनल लॉन्स करना होगा। नेक्स्ट देखो, it is more better if one of the parents stays at home to look after the children. कह रहा है कि अच्छा हो, बेहतर होता है कि अगर दोनों में से कोई एक बच्चे के पास रुक जाए उसकी देखभाल के लिए। तो बताओ सेंटेंस के अंदर क्या एरर है, बड़े आराम से आप बता सकते हैं। वेरी नाइस। तो आप लोग जानते हैं कि भाई बेटर तो बच्चों अपने आप में ही कंपैरेटिव डिग्री है। बेटर क्या है, खुद में ही कंपैरेटिव डिग्री है, और कंपैरेटिव डिग्री बेटर के साथ हम यहाँ पे मोर का यूज़ नहीं करेंगे, तो इसमें से हम मोर को हटा देंगे। इट इज़ बेटर ऐसे यहाँ पे लिखेंगे। फर्स्ट पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी। जिन भी स्टूडेंट्स ने फर्स्ट ऑप्शन आंसर किया है उन सभी बच्चों का आंसर एकदम सही है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों का फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है सबको बात? हाँ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कंपैरेटिव डिग्री के साथ more, already better comparative degree है तो वहाँ पे मोर नहीं आएगा। आई आस्क द शॉपकीपर, ठीक है बच्चों ये टाइपिंग एरर है, ये फर्स्ट जो लेटर है ये आप लोगों के कैपिटल बनेंगे। चलिए, I asked the shopkeeper if could change the faulty mobile with another with another mobile. बताओ सेंटेंस में क्या एरर है? ये कल ही आप लोगों को कॉन्सेप्ट कराया, कल ही कल की ही क्लास में कराया। अगर ध्यान से सुना होगा, समझा होगा तो तुरंत आंसर कर सकते हो। अगर अच्छे से सुना समझा होगा तो एकदम आंसर कर दोगे। बताओ भाई कि करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होना चाहिए, बताइए। और एक बार जल्दी से प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देंगे सभी स्टूडेंट्स, एंड क्योंकि रेगुलर ही पढ़ने वाले बच्चे हो आप, तो एक बार लाइक बटन ज़रूर हिट किया करो बच्चों, है ना, और शेयर भी ज़रूर कर देंगे वीडियो को सभी जगह।
वेरी नाइस। तो यहाँ पे जो आप लोगों का करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा अदर। कल की क्लास में ही कराया, बताया था ना बच्चों की जो अनदर होता है वो तो एडिशनल वन की बात करता है, एडिशनल वन ज़्यादा की बात करता है, लेकिन अब दो में से किसी दूसरे की बात करनी होती है तो उस केस में अदर का यूज़ करते हो। तो कह रहे हो कि मोबाइल ख़राब हो गया लेकिन दूसरा लेना है, दूसरे से दे, दूसरा दे दो मुझे, इसको रिप्लेस कर दो, तो इसलिए अदर आएगा। ये एक बहुत कल बहुत अच्छे समझाया था। नेक्स्ट देखो, the Chinese stock market is one of the worst performing stock market in in the recent times that has impacted the global economy. बताइए सेंटेंस में क्या एरर है, सेंटेंस के अंदर क्या एरर है, सभी स्टूडेंट्स बताएंगे। <clears throat> पढ़ो अच्छे से। वेरी नाइस। तो देखो इसमें दो दो गलतियां हैं, एक टाइपिंग एरर है, एक आप लोगों को करनी है, ठीक है। देखो एक तो यहाँ पे मार्केट्स आएगा, चलो इसको मैंने ठीक कर दिया, राइट, क्योंकि ज़्यादा मार्केट्स में ही तो एक ही बात कर रहे हो आप, कह रहे हो कि चाइनीज स्टॉक मार्केट जो है is one of the worst नहीं, वन ऑफ द वर्स्ट. ज़्यादा में से जब हम एक की बात करते हैं तो we use superlative degree of adjective, तो यहाँ पे वर्स्ट आ जाएगा, ठीक है। कल आप लोगों को बताया था ना, जब हम ज़्यादा में से एक की बात कर रहे हो तो उस केस में सुपरलेटिव डिग्री लगाई जाती है, तो वर्स्ट नहीं वर्स्ट आ जाएगा, क्योंकि ज़्यादा में से किसी एक की बात कर रहे हो। One of the worst performing super stock markets यहाँ पे आएगा। तो ज़्यादा में से मार्केट्स लगाना ज़रूरी है, मार्केट्स में एक मार्केट की बात कर रहे हो, चाइनीज स्टॉक मार्केट की, दैट मीन्स यहाँ पे जो आप लोगों का मार्केट्स आना चाहिए था। वैसे फर्स्ट पार्ट में एरर थी, वो टाइपिंग एरर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, a panchayat is similarly to a government in many respects but it can not impose taxes on the citizens. बताइए सेंटेंस के अंदर क्या एरर है, सभी स्टूडेंट्स बताएंगे। बच्चों कंडीशनल अभी कराऊंगी मैं, कंडीशनल वर्ड्स जो होते हैं ना आप लोगों के, उनके साथ हम फ्यूचर का यूज़ नहीं करते, जैसे इफ़ हो गया उसके साथ हम विल शैल नहीं लगाएंगे, ठीक है, वो नहीं करते हैं। हाँ वेरी नाइस। तो सिमिलरली नहीं होगा, सिमिलर होगा। सिमिलरली तो एडवर्ब है, मुझे यहाँ पे एडवर्ब नहीं adjective की ज़रूरत है, क्योंकि पंचायत की बात हो रही है कि पंचायत इज सिमिलर, तो जो नाउन को क्वालिफाई करता है वो एक adjective होता है, ना कि एडवर्ब। तो यहाँ पे सिमिलर आ जाएगा, सिमिलरली नहीं होगा, ठीक है। ऐसे ही आप लोगों के पास बहुत ज़्यादा एरर आती है कि वो क्या करता है, adjective की जगह एडवर्ब लगा के देगा और एडवर्ब की जगह adjective लगा के देगा। इस तरह से काफ़ी एरर आपके एग्जाम में पूछी जाती है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे। The rate of heart beat in a human being is comparatively lower when he is sleeping. बताओ सेंटेंस में क्या एरर है। अच्छा क्वेश्चन है, सभी बच्चे आंसर करेंगे कि यहाँ पे क्या आंसर होना चाहिए। काफ़ी बार आप लोगों के एग्जाम में इस कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन आया है, इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, क्वेश्चन डेफिनेटली चेंज हो जाएगा क्योंकि ग्रामर के अंदर आप देखते हो तो कॉन्सेप्ट रिपीट होते हैं बट क्वेश्चंस रिपीट नहीं होते, ध्यान रखिएगा। जैसे वोकैब में तो वोकैब रिपीट होती है, वर्ड्स एज इट इज़ आ जाते हैं, लेकिन ग्रामर के अंदर क्वेश्चन सेम ना नहीं आता, लेकिन कॉन्सेप्ट रिपीट होते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन आया है आप लोगों का, वेरी नाइस। तो देखो बच्चों लोअर क्या है, लोअर अपने आप में कंपैरेटिव डिग्री है, ठीक है। लोअर अपने आप में क्या है, कंपैरेटिव डिग्री है। कंपैरेटिव डिग्री के साथ आप कंपैरेटिवली या रिलेटिवली वर्ड का यूज़ नहीं करते हो, ध्यान रखिएगा, वो सुपरफ्लुअस हो जाता है। तो इसमें जो ये कंपैरेटिवली वर्ड लिखा है ना, ये गलत हो जाएगा, ये यहाँ पे नहीं आएगा, ध्यान रखिएगा। डू नॉट यूज़, लिखना चाहें तो लिख भी सकते हैं आप लोग, do not use words comparatively, relatively, relatively आ जाए या कंपैरेटिवली आ जाए, इनका यूज़ हम कंपैरेटिव डिग्री के साथ नहीं करते हैं। विद कंपैरेटिव डिग्री, सीडी में शॉर्ट में लिख रही हूँ, सीडी मतलब कंपैरेटिव डिग्री। तो कंपैरेटिव डिग्री के साथ कंपैरेटिवली और रिलेटिवली वर्ड का यूज़ नहीं करते क्योंकि वो हो जाएगा सुपरफ्लुअस, वो अपने आप में ही कंपैरिजन दिखा रहा है, लोअर तो अपने आप में ही कंपैरिजन दिखा रहा है, तो उसके साथ कंपैरेटिवली लगा के आप उसको सुपरफ्लुअस नहीं करेंगे, ठीक है। तो कंपैरेटिवली वर्ड को इसमें से रिमूव कर देंगे, बी पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी। क्लियर है बात सबको? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। With a fresh coat of paint the school can look much nice. चलो बताओ फटाफट से, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाते हुए आंसर करना है, अगर थोड़ा सा सोच के करोगे तो डेफिनेटली आंसर कर पाओगे। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं, आप देखोगे कि लास्ट में आप लोगों को काफ़ी कुछ यहाँ पे सीखने के लिए आज मिलेगा, काफ़ी सारी नई बातें, नई चीज़ें सीखने के लिए मिलेंगी, लेकिन वीडियो के एंड तक बने रहना उसके लिए बहुत ज़रूरी है। और सारे क्वेश्चंस का आंसर बिल्कुल दिल खोल के करो, गलत भी करो कोई टेंशन नहीं है, लेकिन अपना दिखाओ कि हाँ हम बैठे हैं तो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, है ना, क्वेश्चंस के आंसर कर रहे हैं। गलत भी करोगे तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, लेकिन आप लोगों को लगना चाहिए कि हाँ हमने आंसर किया था, सही किया था तो भी याद हो जाएगा, गलत किया था तो भी ध्यान रह जाएगा कि हमने इस क्वेश्चन का गलत आंसर किया था, सही ये होना चाहिए था। बताइए भाई, वेरी नाइस। तो यहाँ पे अशरफ ने सही आंसर किया है, और भी बच्चे हैं जो करेक्ट आंसर कर रहे हैं। देखो बच्चों यहाँ पे क्या है, हाँ देखो बच्चों, यहाँ पे क्या है कि भले ही यहाँ पे दैन ना लगाओ, मैंने कल भी आपको ये बात समझाई थी कि ज़रूरी नहीं होता कि जिन सेंटेंसेस में दैन लगा होता है सिर्फ वही कंपैरिजन करते हैं। अब यहाँ पे देखो दैन नहीं लगा लेकिन फिर भी कंपैरिजन तो हो रहा है, क्योंकि वो कह रहा है कि जब फ्रेश कोट लग जाएगा पेंट का तब स्कूल बेहतर दिखेगा, है ना। लेकिन इसका मतलब वो किसी पहले से कंपेयर कर रहा है, इसका मतलब अब अच्छा नहीं दिखता है, जब पेंट हो जाएगा तो पेंट के बाद वो चीज़ अच्छी नज़र आएगी। जैसे घर में पहले ख़राब दिख रहा है, पेंट के बाद अच्छा दिखेगा, तो डेफिनेट सी बात है कि कंपैरिजन तो आप कर रहे हो, इसीलिए यहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री का लगाना ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैं इसको बेटर करूँगी और ये बी सी ऑप्शन में आप लोगों की एरर हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, I answered the questions as best as I could and tried to explain everything to them. चलिए कॉन्सेप्ट आप लोगों की नोटबुक में लिखा हुआ है, आप लोगों को ये बताना है कि सेंटेंस के अंदर क्या एरर है। Very nice, very nice, very nice Sunil. चलो भैया आप लोगों को ये बताना है कि सेंटेंस में क्या एरर है, कॉन्सेप्ट आप लोगों की नोटबुक में लिखा हुआ है। गौरव ये बहुत बात, बहुत लोग कहते हैं इस बात को। चलिए बताइए। वेरी नाइस। तो यहाँ पे बच्चों आप लोगों को बताया था, लिखवाया भी था, कॉन्सेप्ट्स में आप लोगों के लिखा भी हुआ है कि जो एज एज और सो एज होता है always connect positive degree of adjective, वो हमेशा पॉजिटिव डिग्री को आपस में जोड़ता है। adjective की पॉजिटिव डिग्री आप यहाँ पे लगाते हो तो बच्चों वेल भी नहीं गुड आएगा, क्योंकि गुड आपका adjective है, वेल आपका एडवर्ब होता है, ठीक है। तो इसीलिए I answer the question as good as, ठीक है, as good as I could. तो यहाँ पे फर्स्ट ब्लैंक में आपका फर्स्ट ऑप्शन में एरर हो जाएगी। ध्यान रखिएगा एज एज सो एज के बीच में हमेशा जो आप लगाते हो वो पॉजिटिव डिग्री का यूज़ करते हो। वेरी नाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा भाई यहाँ पे, Bharatpur is transforming into India's most fastest growing bird sanctuary, attracting thousands of migratory birds. चलिए भाई बताइए सेंटेंस के अंदर क्या एरर है। लेट्स सी कितने स्टूडेंट्स करेक्ट आंसर देते हैं। बताओ, आराम से पढ़ो इस क्वेश्चन को और बताएंगे कि करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए। कह रहे हैं कि भरतपुर जो है ना वो इंडिया की सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग बर्ड सेंचुरी में ट्रांसफॉर्म हो, हो रही है, जो कि बहुत सारे migratory bird, thousands of migratory birds को अट्रैक्ट कर रही है, ठीक है। बताओ।
बच्चों फास्टेस्ट तो अपने आप में ही क्या है, सुपरलेटिव डिग्री है, और सुपरलेटिव डिग्री के सब ऑलरेडी वो सुपरलेटिव डिग्री है, तो उसके साथ हम मोस्ट का यूज़ नहीं करेंगे। बी पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी, राइट। नेक्स्ट देखो, despite taking a lot of interest in studies there has been any substantial improvement in his knowledge. बताइए सेंटेंस के अंदर क्या एरर है, पढ़िए अच्छे से और आंसर के सारे क्वेश्चंस में कह रही हूँ बहुत बढ़िया होंगे, मतलब एकदम हर डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे क्वेश्चंस होंगे, डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न पे क्वेश्चन होंगे, आपको बहुत कुछ सिखा कर जाएंगे, सारे क्वेश्चंस इतने बढ़िया होंगे। बट लास्ट तक बने रहना और सारे क्वेश्चंस का आंसर करना भी बहुत ज़रूरी है, तभी बात बन पाएगी। हाँ, तो यहाँ पे देखिए कोई बच्चों ने सही आंसर किया है, लेकिन एक दो बच्चों ने किया है, बाकी पता नहीं क्या गलत गलत आंसर कर रहे हैं, ठीक है। मोस्ट तो इसमें लगा ही नहीं, मोस्ट कहाँ से हटाओगे। देखो बच्चों, डिस कह रहा है डिस्पाइट का मतलब क्या होता है, डिस्पाइट, डिस्पाइट का मतलब होता है के बावजूद, के बावजूद। कह रहा है despite taking a lot of interest in studies, studies में बहुत सा इंटरेस्ट लेने के बावजूद भी, है ना, स्टडी में बहुत सा इंटरेस्ट लेने के बावजूद भी there has been any substantial improvement in his knowledge. अब ये तो कहोगे नहीं कि भाई स्टडी में बहुत सारा इंटरेस्ट लेने के बावजूद भी improvement, there has been improvement है। जब बावजूद कह रहे हो तो इसका मतलब सेकंड इसमें आप नॉट लगाना ज़रूरी है भाई, यही तो कहते हैं कि बहुत पढ़ने के बावजूद भी वो फेल हो गया, इसका मतलब जो सेकंड क्लोज है वो आपको नेगेटिव बनानी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे despite taking a lot of studies interest in studies, studies में बहुत सा इंटरेस्ट लेने के बावजूद भी there has not been any substantial improvement in his knowledge, है ना, इतना इंटरेस्ट लेने के बावजूद भी उसकी इम्प्रूवमेंट, नॉलेज में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है, तो उसको नेगेटिव करना बहुत ज़रूरी है। क्लियर है? तो ये आप लोगों का इम्पॉर्टेंट पॉइंट है जिसको आपको ध्यान रखना है। बी पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी बच्चों, सेंस भी साथ में बिठानी पड़ती है थोड़ी सी कि भाई सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, the recent protests against rape and sexual sexual harassment have been the most strongest campaign for social justice in the history of mankind. Sentence कितना भी लंबा क्यों ना हो, बट अगर आपने कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से पढ़ा है, अगर आप लोगों ने अच्छे से क्लास को अटेंड किया है, सारे कॉन्सेप्ट्स आप लोगों के दिमाग में घूम रहे हैं, तो आप यूं चुटकियों में आंसर कर दोगे, चाहे क्वेश्चन कुछ भी क्यों ना आया हो।
है ना। अब यहाँ पे देखो किसी किसी चीज़ को इतना ध्यान से देखने की ज़रूरत ही नहीं है, साफ साफ पता चल रहा है। स्ट्रॉन्गेस्ट तो अपने आप में ही सुपरलेटिव डिग्री है, तो उसके साथ मोस्ट का कोई मतलब है ही नहीं, तो बी पार्ट में एरर हो जाएगी चाहे कुछ भी क्यों ना लिखा हो। नेक्स्ट देखो, we are in the process of finalised a new site for the factory and we plan to shift our current factory there by end of year. इस साल के अंत तक हम प्लान कर रहे हैं कि अपनी फैक्ट्री को उधर शिफ्ट कर लेंगे, ठीक है। We are in the process of finalise नहीं आएगा, we are process, we are in the process of finalising, of है तो अपने बाद क्या लेगा ये, I N G form लेगी, तो यहाँ पे फाइनलाइज नहीं, वर्ब ऑफ के बाद प्रेपोजिशन अपने बाद वर्ब नहीं लेगी, तो यहाँ पे फाइनलाइजिंग आ न्यू साइट हो जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन जो है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिन भी स्टूडेंट्स ने वेरी नाइस, तो यहाँ पर रवि ने सही आंसर किया है, बहुत बढ़िया। और भी जो स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन आंसर कर रहे हैं सभी का आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इन ज्वाइंट फैमिली, भाई ये सबका जो फर्स्ट लेटर है कैपिटल बनेगा, इसको अवॉइड कीजिएगा, इसको एरर मत समझिएगा, इस तरह की एरर आती भी नहीं है। नेक्स्ट देखिएगा, in joint family business it is felt that joint decision are more better than any one person's decision. ठीक है, बताओ। नहीं चंद्र प्रकाश, वो लिख सकते हो, उसमें कोई बात नहीं है। एक चीज़ आप ऐसे बोल रहे हो इस साल के अंत तक और इस साल के अंत तक, वो डिपेंड करता है किस वे में बोल रहे हो, दोनों चीज़ पॉसिबल हो जाती है। ठीक है, हाँ बिल्कुल। कंपैरेटिव बेटर क्या है आप लोगों की, कंपैरेटिव डिग्री है, और कंपैरेटिव डिग्री के साथ आप मोर का यूज़ नहीं करेंगे, तो इसमें से मोर हटा देंगे, सिंपल। नेक्स्ट देखो, unless the new resolution is completely reviewed it will cause a great deal of trouble for new employees. बताइए भाई सेंटेंस में क्या एरर है, जल्दी से बताएंगे सभी स्टूडेंट्स, पढ़ो अच्छे से और बताओ। अनलेस और अनटिल, इनके बीच में क्या डिफरेंस होता है, इसको हम कंजंक्शन चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे। अभी धीरे धीरे करके आ रहा है कंजंक्शन भी, ठीक है, कंजंक्शन भी आएगा, लेकिन उससे पहले मैं सोच रही हूँ नरेशन वॉइस करा दूँ आप लोगों को, क्योंकि नरेशन वॉइस एग्जाम में पूछा जाता है, है ना, फिक्स है, वहाँ से क्वेश्चन आना ही आना है, तो मैं नरेशन वॉइस पहले कराऊंगी एमटीएस से पहले पहले, ताकि एमटीएस वाले बच्चों को भी वो उसका भी फ़ायदा हो जाए उन लोगों को। Unless the new resolution is completely, देखो बच्चों अनलेस आता है एक्शन के लिए, अनटिल आता है टाइम के लिए, और यहाँ पे बिल्कुल सही लिखा हुआ है, कोई भी गड़बड़ नहीं है, एक्शन की बात हो रही है। Unless the new resolution is completely reviewed it will cause a great trouble for new employees, no error sentence के अंदर हो जाएगी, बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है तो कोई भी एरर नहीं है, ठीक है। अंटिल नहीं, यहाँ पे अनलेस ही आएगा, एकदम सही लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, water contamination has become more serious Since have begun to use new substances. बताओ सेंटेंस के अंदर क्या एरर है? वेरी नाइस। तो जिन बच्चों ने यहाँ पे नो एरर आंसर मार्क किया है उन सभी बच्चों का आंसर बिल्कुल सही है। इस सेंटेंस के अंदर भी कोई भी एरर नहीं है। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एटीन क्वेश्चन का आंसर करेंगे, देखते हैं कितने स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पे सही आंसर करते हैं। At the utmost gate was standing a guard holding a gun in his hand. बताओ सेंटेंस के अंदर क्या एरर है? हाँ रवि हो सकता है। नहीं SSC aspirant it's not mandatory. Very nice. तो देखो संजय ने यहाँ पे करेक्ट आंसर किया है, बहुत बढ़िया। तो देखो यहाँ पे अटमोस्ट नहीं आएगा बच्चों, देखो गलत adjective यहाँ पे यूज किया गया है, गेट की बात हो रही है यहाँ पे, तो गेट की, तो अटमोस्ट गेट नहीं, अटमोस्ट तो एक्सट्रीम होने को कहते हैं, जो चीज़ एक्सट्रीम हो जाती है उसको हम अटमोस्ट कहते हैं। यहाँ पे अटमोस्ट नहीं आउटर मोस्ट आना चाहिए था, गलत adjective यूज किया हुआ है। तो at the outer most gate मतलब बाहर वाले गेट पे, भाई बाहर वाले गेट पे ही तो गार्ड खड़ा होता है, कोई भी पैलेस होता है, कोई भी घर होता है, तो उसमें सबसे जो बाहर वाला आउटर मोस्ट जो गेट होता है गार्ड उसी पे होता है ना, तो इसीलिए यहाँ पे अटमोस्ट नहीं आउटर मोस्ट गेट होना चाहिए था। फर्स्ट पार्ट में यहाँ पे एरर है। तो ऐसा भी आप लोगों को करेगा कि गलत एडजेक्टिव्स लगा के दे देगा। आना कुछ चाहिए था आज, या जैसे फर्दर फार्दर बताया था मैंने आप लोगों को, आना फर्दर है लगा के फार्दर दे रखा है, आना नियर है लगा के नियरेस्ट दे रखा है, नेक्स्ट है लगा के नियरेस्ट दे रखा है, फ्यू की जगह लेसर। इसी तरह से आप लोगों को मिसमैच करके देता है। तो थोड़ा सा ध्यान रखना है कि भाई सेंस सही आ रही है कि नहीं आ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन उसी पर बेस्ड है, ठीक है। दिल्ली का डी कैपिटल कर लीजिए, ठीक है, यहाँ पे ओ का ऑफ, ये इसको अवॉइड करना मैं बोल रही हूँ, फर्स्ट लेटर कैपिटल बनेगा, बट ये आप लोगों की एरर नहीं है, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे बताइए सेंटेंस में क्या एरर है। Delhi is further from Hisar than Rohtak. कह रहे हैं कि दिल्ली हिसार से दूर है, रोहतक से ज़्यादा। बताओ हाँ, तो यहाँ पे कल ही आप लोगों को डिफरेंस बताया था सेशन में एडजेक्टिव टू में, what is the difference between further and farther. Further होता है नेक्स्ट के लिए, जब हम आगे की बात करते हैं, और फार्दर हम डिस्टेंस के लिए यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे फिलहाल बात हो रही है डिस्टेंस की, इसीलिए ये हो जाएगा फार्दर कि Delhi is farther from Hisar, not further. तो फर्दर फार्दर से एरर आती है, थोड़ा सा संभल के चलना है, ठीक है। Of the two players he is the luckiest one, ये भी कॉन्सेप्ट आपको कल की क्लास में ही कराया है। चलो फटाफट से बताओ कि सेंटेंस के अंदर क्या एरर है, जल्दी से बताएंगे सेंटेंस में क्या एरर है। हाँ वेरी नाइस, देखो बच्चों वेरी नाइस, तो यहाँ पे दीपक कुमार ने सही आंसर किया है, SSC एस्पिरेंट भी सही आंसर कर रहे हैं, अमन का आंसर भी चाहिए सही है, चंद्र प्रकाश, रवि लकी वन कह रहे हैं। नहीं बच्चों, कल ही आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट कराया, जिन बच्चों ने कल की क्लास की होगी वो तो मार नहीं खा सकते, है ना। देखो यहाँ पे ऑफ द टू का केस है, ऑफ द टू के जब दो में से हम बात कर रहे हैं किसी एक की, कि ऑफ द टू प्लेयर्स, दोनों प्लेयर्स में से वो ज़्यादा क्या है, लकी है, तो उस केस में कंपैरेटिव डिग्री तो आनी ही आनी है क्योंकि दो की बात हो रही है, तो लकीएस्ट का तो कोई मतलब नहीं है देखो यहाँ पे, क्योंकि दो की बात है तो यहाँ पर आ जाएगा लकियर। और साथ ही साथ हमने कॉन्सेप्ट कल ये पढ़ा था कि ऑफ द टू के केस में कंपैरेटिव डिग्री तो आएगी ही आएगी, वो तो कोई बात ही नहीं है, ये आपकी कंपैरेटिव डिग्री हो गई। और कल हमने जो कॉन्सेप्ट पढ़ा था वो ये पढ़ा था कि इस कंपैरेटिव डिग्री से पहले द लगाना भी मैंडेटरी है जब हम ऑफ द टू का केस होता है, जब हम ऑफ द टू की बात कर रहे होते हैं कि इन दोनों में से ये ज़्यादा स्ट्रांग है या इन दोनों में से, जैसे यहाँ पे बोल रखा है कि ये ज़्यादा लकी है, तो उस केस में कंपैरेटिव डिग्री से पहले आप द लगाते हो। दो केसेस बताए थे जहाँ पे कंपैरेटिव डिग्री से पहले द लगता है, अदरवाइज हम कंपैरेटिव डिग्री से पहले द का यूज़ नहीं करते हैं, सुपरलेटिव डिग्री से पहले द का यूज़ किया जाता है, ठीक है। चल ये ध्यान रखिएगा पॉइंट, तो बी पार्ट में आप लोगों की एरर। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Sarita is senior to me but he is junior than me. बताओ।
तो यहाँ पे वेरी नाइस बताया था ना, जो एडजेक्टिव्स आप लोगों की आई ओ आर में एंड होते हैं, ये भी कल लिखवाया था, उसके साथ हम टू का यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे टू आ जाएगा और ये आप लोगों की सी पार्ट में एरर हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट देखो, Ritu can sing much than ten songs at a stretch and she has developed this ability by labouring hard. बताइए, कह रहा है कि वो दस सॉन्ग से ज़्यादा गा सकती है। बच्चों मच देन नहीं होगा, क्या होगा, मोर देन होगा, है ना, मच देन नहीं, मोर देन टेन सॉन्ग्स, दस सॉन्ग से ज़्यादा गा सकती है। तो यहाँ पे फर्स्ट पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। Next question, she was willing to know what it was that made him stronger and braver than any man of this village. बताओ, अच्छा क्वेश्चन है काफ़ी, सभी स्टूडेंट्स बताएंगे कि सेंटेंस के अंदर क्या एरर है। ये भी कॉन्सेप्ट एक तरीके से मैंने आप लोगों को कल ही कराया, अगर थोड़ा सा आप सोच के करेंगे तो बता सकते हैं आंसर कि क्या होगा। बहुत बढ़िया, इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे सभी स्टूडेंट्स। वेरी नाइस, तो यहाँ पे एनी अदर बोल रहे हैं, वेरी नाइस। और जो बहुत सारे स्टूडेंट्स जिन्होंने सही आंसर किया है, प्रदीप हो गया, अमन, रवि, संजय, सोनू, पूजा, सभी का आंसर सही है। अमन का आंसर भी सही है, वेरी नाइस। <clears throat> कृतिक, कृतिक का आंसर भी सही है। और, और भी स्टूडेंट्स हैं, चंद्र प्रकाश, जिन्होंने सही आंसर किया है। देखो, she was willing to know what it was made him stronger, है ना, किसी पर्सन की बात हो रही है कि उसको जानने की इच्छा थी कि क्या ऐसा है जो उसको स्ट्रांग बनाता है और बहादुर बनाता है विलेज के किसी दूसरे इंसान से ज़्यादा, है ना। तो आप विलेज के किसी दूसरे इंसान का कंपैरिजन उसके साथ कर रहे हो, इसीलिए यहाँ पे एनी मैन नहीं आएगा, एनी अदर मैन, किसी दूसरे इंसान से जो उसको अलग बनाता है, ठीक है। तो यहाँ पे सर सी पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी, अदर लगाना यहाँ पे ज़रूरी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, Reema has a lovingly appearance which brings her honour and admiration as well. बताओ सेंटेंस के अंदर क्या एरर है। वेरी नाइस, तो यहाँ पे पूनम ने सही आंसर किया है, प्रदीप का आंसर भी सही है। तो ये स्टूडेंट्स हैं जो यहाँ पे सही आंसर कर रहे हैं। SSC एस्पिरेंट का आंसर भी सही है और।
वेरी नाइस, धनंजय का आंसर भी सही है। बच्चों अपीयरेंस क्या है? अपीयरेंस है आपका नाउन, और नाउन के साथ क्या लगाते हैं? लगाते हैं adjective, लेकिन लविंगली लगा हुआ है, एडवर्ब लगा हुआ है, जो कि गलत हो जाएगा। तो इसको हटाएंगे यहाँ से और इसकी जगह क्या लगाएंगे? लविंग करेंगे। लविंग अपीयरेंस, लविंगली अपीयरेंस नहीं। नाउन को जो क्वालिफाई करता है वो होता है आपका adjective, इसीलिए यहाँ पे लविंग आ जाएगा। फर्स्ट पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी। क्लियर है? लविंग अपीयरेंस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई यहाँ पे, are lots of books on English grammar are available in the market but this one is the best. कह रहे बहुत सारी किताबें ग्रामर पे अवेलेबल हैं मार्केट में, but this one is the best, पर ये वाली बेस्ट है। हाँ जी रवि, बिल्कुल। लवली भी adjective होता है, बिल्कुल। नाउन में जब हम एल वाई लगाते हैं तो वो adjective बनता है। ये मैं आपको एडवर्ब में सिखाऊंगी, डोंट वरी, ये पार्ट है अभी, इसको एडवर्ब में सीखेंगे, दोनों चीज़ें वहाँ पे एक साथ आ जाएंगी कि कैसे adjective एल वाई वाले होते हैं और कैसे आपके फिर एडवर्ब होते हैं, तो वो दोनों चीज़ें वहाँ पे इकट्ठी आ जाएंगी, डोंट वरी, वो पढ़ाएंगे। लवली भी adjective है, बिल्कुल। देखो बच्चों दो ही चीज़ें होती हैं आप लोगों के पास, या तो आप यहाँ पे लिख सकते हो अ लॉट ऑफ, ठीक है, अ लॉट ऑफ लिखो या तो, और अगर आप यहाँ पे लॉट में एस लगाते हो मतलब लॉट्स लिखते हो तो फिर वो होता है लॉट्स ऑफ, लॉट्स ऑफ। लेकिन अ लॉट्स ऑफ कुछ नहीं होता, अगर ए लगा रहे हो तो फिर लॉट ऑफ आएगा, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें बेसिकली आप लोगों को ध्यान रखनी है, ये दोनों चीज़ें, ठीक है, कि भाई ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना कि ये दोनों चीज़ें आप लोगों के पास होती हैं, ठीक है। लॉट्स, आ लॉट्स ऑफ कुछ नहीं होगा, तो इसीलिए आप लोगों की यहाँ पर एरर हो जाएगी। या तो आप इसको लॉट्स ऑफ कर सकते हो या फिर आ लिखा है तो अ लॉट ऑफ कर लो, तो फर्स्ट पार्ट में एरर हो जाएगी। क्लियर। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देखेंगे, he does not have some money to buy a new x-ray plant so he is very worried. बताओ सेंटेंस के अंदर क्या एरर है, बताइए सेंटेंस के अंदर क्या एरर है, सभी स्टूडेंट्स एक बार बताएंगे। वेरी नाइस।
तो सेंटेंस नेगेटिव है, आप लोगों को परसों की क्लास में कराया था, आई थिंक कल या परसों, तो बताया था वहाँ पे कि जो सम होता है उसको हम पॉजिटिव सेंटेंस में यूज़ करते हैं, नेगेटिव सेंटेंस में और इंटेरोगेटिव सेंटेंस में एनी को प्रेफरेंस देते हैं। तो he does not have some money नहीं आएगा, he does not have any money हो जाएगा। फर्स्ट पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी। सारे जो कॉन्सेप्ट्स हैं ना बच्चों आप लोगों की नोटबुक में आपको लिखे मिलेंगे, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि ए टू जेड बैच को अच्छे से फॉलो कर लो, काफ़ी कुछ आपको यहाँ से सीखने के लिए मिलेगा, काफ़ी हेल्प मिलेगी। एम टी एस का एग्जाम आ रहा है उसमें भी आपको बहुत हेल्प मिलेगी। प्रॉपर नोट्स बनाओ, सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे, ठीक है, अगर आप लोगों ध्यान से कॉन्सेप्ट को समझते हुए करेंगे तो। नेक्स्ट देखो, her father told her that it would be all the more better if she would find her groom herself, है ना। अगर हर पापा अपनी बेटी को कहते तो लड़कियों के तो मज़े आ जाए कि अच्छा होगा कि तुम अपना दूल्हा खुद ढूंढ लो, है ना। ग्रूम का मतलब क्या होता है, दूल्हा। तो बच्चों better is comparative degree, so we do not use more with comparative degree, that's that means B part में आप लोगों की यहाँ पे एरर हो जाएगी, करेक्ट। चलो <laughs> नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट देखो, I told the teacher that the homework set for the day was much too heavy for us to complete. बताइए भाई सेंटेंस के अंदर क्या एरर है? बहुत बढ़िया। हाँ तो स्टूडेंट्स कह रहे हैं मैम मच को रिमूव कर दीजिए, बिल्कुल सही बात, मच यहाँ पे नहीं आएगा। देखो आगे टू लिखा है तो ये टू हैवी टू कंप्लीट, ठीक है, तो सी पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी, ध्यान रखिएगा। इस तरह से आप यहाँ पे यूज़ करते हो, जैसे यहाँ पे लिखा है too heavy for us to complete, too to, ठीक है। इसकी ट्रांसफॉर्मेशन भी होती है सो that से, तो मैं अभी बाद में सिखाऊंगी आप लोगों को, पर यहाँ पे उसका अभी कोई रोल नहीं है, इसीलिए ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, दैट लेडी, नहीं नहीं वो बच्चों मैंने आप लोगों को बताया था कि टू मच के बाद टू मच तब लगाते हैं जब हमारा नाउन आता है आगे, ठीक है। और ये आपको कॉन्सेप्ट का लिखवाई दिया है मैंने। और मच टू तब लगाते हैं जब आगे आप लोगों का adjective होता है, ये लिखवाया था वो तो, तो वहाँ पे टू मच नहीं आएगा, टू मच कर दोगे तो फिर आगे नाउन थोड़ी ना लिखा है, heavy is not a noun, ठीक है, इसीलिए क्लियर है पॉइंट। चलो, that lady is more beautiful but not so cultured cultured as her youngest sister. बताइए, कह रहे कि वो जो लेडी है वो ज़्यादा सुंदर है लेकिन कल्चर्ड नहीं है अपनी छोटी बहन की तरह। बताइए सेंटेंस के अंदर क्या एरर है?
अब यहाँ पे देखो कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि मैम यंगर कर दीजिए। बच्चों यंगर करने की क्या ज़रूरत है, आप मुझे ये बताओ। ऐसा भी तो हो सकता है ना कि जो सबसे छोटी बहन है उसके साथ कंपैरिजन किया जा रहा हो, तो कंपैरिजन के लिए आपने कंपैरेटिव डिग्री लगा तो दी है, ये देखो मोर ब्यूटीफुल, यंगेस्ट गलत नहीं है, मुझे पता था कि बहुत सारे स्टूडेंट्स यंगर करेंगे इसको, है ना। यंगर तब लगाएंगे, मान लो दो बहनें हैं उसमें से छोटे वाली है तो यंगर सिस्टर बोल दोगे, लेकिन हो सकता है कि पांच बहनें हो, पांच में से सबसे छोटे वाली की बात हो रही हो कि जो यंगेस्ट सिस्टर है, यंगेस्ट सिस्टर का कंपैरिजन हो रहा है उस लेडी से कि लेडी जो है वो ज़्यादा सुंदर है लेकिन कल्चर्ड नहीं है अपनी सबसे छोटी बहन से। बिल्कुल सही लिखा है, इसका मतलब सेंटेंस में कोई भी एरर नहीं है। ये छोटी छोटी गड़बड़ी होती है जो आप एग्जाम में करके आते हो, अगर थोड़ा ध्यान से फोकस होके करोगे तो स-, गलती नहीं होगी। कंपैरिजन के लिए हमने मोर ब्यूटीफुल लगा ही दिया है, तो वहाँ पे यंगर करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, समझ रहे हो पॉइंट को कि क्या है। नेक्स्ट देखो, Much to his fortune he married a girl who was more tall and lovelier than he himself. बताओ, देखो बच्चों, आप लोगों को कल ही ये कॉन्सेप्ट कराया कि एंड क्या है यहाँ पे, कंजंक्शन है, और जो कंजंक्शन होती है वो सेम डिग्रीज को आपस में जोड़ती है। तो यहाँ पे देखो लवलियर है, ठीक है, और यहाँ पे दो लोगों के बीच में जब कंपैरिजन का हम कर रहे हैं तो कंपैरेटिव डिग्री ही चाहिएगी, तो मोर टॉल कुछ नहीं होता, यहाँ पे आ जाएगा टॉलर, ठीक है। सी पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी। जिन भी स्टूडेंट्स ने यहाँ पे थर्ड ऑप्शन आंसर किया है, सही बच्चों का आंसर बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, what please him more is a healthy criticism of his performance. बताइए क्या एरर है। हाँ जी, वेरी नाइस। प्रदीप, लक्ष्य, दीपक, धनंजय, पूजा मिश्रा, नितेश, सभी बच्चों का, प्रमोद, फूल सिंह, सभी का आंसर बिल्कुल सही है। वेरी नाइस। सुनील, बहुत बढ़िया भाई, वेरी नाइस। तो बिल्कुल सही लिखा है, इसका मतलब कोई भी गड़बड़ यहाँ पे नहीं है। इस सेंटेंस में भी आप लोगों की नो एरर हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, foreign businesses in developing countries have usually problem of lack of infrastructure and right laws. चलिए पढ़िए बच्चों, सेंटेंस में बताएंगे कि क्या एरर है। पढ़ो, पढ़िए और बताइए सेंटेंस में क्या एरर है।
हम्म, तो स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि मैम नो एरर, इसमें भी कोई एरर नहीं है बच्चों। हाँ वेरी नाइस, रवि ने देखो यहाँ पे सही आंसर किया है, बहुत बढ़िया, ठीक है, वेरी नाइस रवि। और को बहुत ही कम स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इस क्वेश्चन का सही आंसर किया है। देखो बच्चों प्रॉब्लम, प्रॉब्लम इज नाउन है ना, और नाउन के साथ मुझे क्या चाहिए, adjective चाहिए, तो यूजुअली नहीं आएगा, यूजुअली तो एडवर्ब है, तो यहाँ पे क्या लगाया जाएगा, यूजुअल प्रॉब्लम, ठीक है, usual is adjective, usual problem, clear है, यूजुअल प्रॉब्लम, ठीक है। तो आप लोगों की यहाँ पे बी पार्ट में एरर हो जाएगा, जिन भी स्टूडेंट्स ने बी आंसर किया, समझ आया पॉइंट क्या था, तो एक दो स्टूडेंट ने सही आंसर किया, बाकी सबका आंसर गलत था। सारे क्वेश्चंस अच्छे हैं बच्चों, मैंने बोला ना सिखा के जाएंगे आपको बहुत बढ़िया कुछ। Raja often tells us that he does not like anything more than sleeping peacefully. कि राजा अक्सर हमें बताता है कि भाई उसको कुछ अच्छा नहीं लगता सिर्फ सो आराम से सोने के अलावा। बताइए, पीसफुल, बच्चे कह रहे हैं पीसफुल, बच्चों पीसफुल क्यों आएगा एक बार बताओ, सोने की बात है तो पीस, स्लीपिंग पीसफुली, एकदम सही लिखा है, एडवर्ब की ही यहाँ पे ज़रूरत है। अब आप लोगों की पता प्रॉब्लम क्या है, adjective चैप्टर चल रहा है तो भाई adjective चल रहा है तो ज़बरदस्ती adjective बना दो, मतलब एरर ढूंढनी है ज़बरदस्ती, हम कैसे भी करके क्यों ना ढूंढे, लेकिन एरर तो ढूंढनी पड़ेगी क्योंकि चैप्टर चल रहा है adjective, तो ऐसा कैसे हो सकता है कि हम एरर ना ढूंढे, है ना। तो तुम ज़बरदस्ती एडवर्ब को adjective बना देते हो, तो बिल्कुल सही लिखा है भाई, कोई भी एरर इसके अंदर नहीं है, ठीक है, नो एरर, नो एरर। चलो नेक्स्ट देखो, she was startled to see in her drawing room a most popular film producer. Most popular film producer, बताओ ये स्टार्टल का मतलब क्या होता है बच्चों? स्टार्टल भी आप लोगों का एक वर्ड है जो एग्जाम में पूछा जाता है, इसका सिनोनियम सीजीएल प्रीलिम्स का जो अभी आप लोगों का एग्जाम हुआ था दिसंबर में, है ना, जिसका मेंस अभी आपने दिया है, उसमें ये पूछा गया था स्टार्टल। स्टार्टल का मतलब होता है सरप्राइज, उसमें आया था सिनोनियम्स पूछा गया, सिनोनियम पूछा गया था। तो देखो सरप्राइज आ सकता है, वंडर्ड आ सकता है, अमेज्ड आ सकता है, है ना, तो ये सब इसके सिनोनियम्स हो सकते हैं। शॉक्ड हो सकता है, सरप्राइज, स्टार्टल का मतलब होता है एकदम चौंक जाना, सरप्राइज हो जाना, ठीक है। तो वो अपने ड्राइंग रूम में एक मोस्ट पॉपुलर फिल्म प्रोड्यूसर को देख के चौंक गई। तो बच्चों आप लोग जानते हैं बहुत बेहतर तरीके से कि जो आप लोगों की कंपैरेटिव सॉरी सुपरलेटिव डिग्री होती है, सुपरलेटिव डिग्री से पहले हम द का यूज़ करते हैं। कल ही आप लोगों को ये चीज़ पढ़ाई है, तो यहाँ पे the most popular film producer आ जाएगा।
सी पार्ट में आप लोगों की यहाँ पे एरर हो जाएगी। क्लियर है? वेरी नाइस, द मोस्ट हो जाएगा। सभी स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने सही आंसर किया है, Pradeep, Deepak, Poonam, Chandraprakash, John Kumar, very nice. Aman Yadav का आंसर भी सही है और धनंजय ने भी सही आंसर किया है, वेरी नाइस। और भी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने सही आंसर किया है। सोनी का आंसर भी सही है। नेक्स्ट देखो, India is better than most other film producing countries of the world. बताइए, इंडिया बेहतर है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि मैम बी पार्ट में एरर है। वेरी नाइस, बी में आप लोगों की एरर है, बहुत बढ़िया। पहली बात तो देखो बच्चों यहाँ पे अदर्स नहीं आएगा, राइट, है ना? हाँ बहुत बढ़िया, बी में आप लोगों की एरर जाएगी। ऑल अदर आप कह सकते हो, है ना, तो मोस्ट अदर कहना भी is not okay. India is better than all other film producing countries in the world, और यहाँ पे अदर का अदर्स भी नहीं होगा, ये भी आप लोगों की एरर हो जाएगी। नेक्स्ट देखिए, this website does not accept advertisement and is funded entirely by donation, give voluntary, give voluntary by the subscribers. चलो बताओ सबसे सब कि क्या इसके अंदर एरर है, सभी स्टूडेंट्स बताएंगे। बढ़िया क्वेश्चन है, देखते हैं कितने स्टूडेंट्स हैं जो इसका सही आंसर करते हैं। लेट्स सी, वेरी नाइस। तो देखो बच्चों ध्यान से देखो, this website does not accept advertisement, है ना, ये जो वेबसाइट है एडवर्टीजमेंट एक्सेप्ट नहीं करती है, and it and is funded, is के बाद आपने यहाँ पे लगाई है वर्ब की थर्ड फॉर्म, मतलब पैसिव वॉइस बना रहे हो। देखो बाय सब्सक्राइबर्स भी लिखा है लास्ट में, by the subscribers, that means passive voice बना रहे हो। एंड इज फंडेड एंटायरली, देखो यहाँ पे आपने इज लगाया, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई, फिर इस वर्ब को क्वालिफाई करने के लिए एक एडवर्ब लगाया एंटायरली। क्लियर है? तो देखो यहाँ पे देखो and is funded entirely by donations, ठीक है। और फिर यहाँ पे देखो कि जो ये वर्ब आपके सामने लिखी है ये भी तो इसी से कनेक्टेड है, ठीक है। तो यहाँ पे भी तो क्या आना चाहिए, गिवन आना चाहिए, वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, बिल्कुल इसी तरह से फॉर्मेट बनाओगे आप जैसे यहाँ पे बना हुआ है।
एंड इज फंडेड और गिवन वॉरेंटेरली, यहाँ भी तो फिर यही आना चाहिए, एडवर्ब बनाओगे इसको, जैसे वहाँ पे एंटायरली लिख रखा है आपने, ये इसको क्वालिफाई करेगा, राइट। और बाय द सब्सक्राइबर्स, फिर ये देखो बाय डोनेशन जैसे यहाँ पे आपने लिखा था, तो यहाँ पे हो जाएगा by the subscribers, that means C part में आप लोगों की एरर हो जाएगी। क्लियर है? adjective नहीं, वहाँ पे आप लोगों को एडवर्ब लगाना है। कुछ बच्चे कह रहे हैं मैम एंटायर कर दो, बच्चों एंटायर क्यों करेंगे, एंटायरली सही तो लिखा है, ठीक है, सही लिखा है एकदम, कोई भी एरर नहीं है। चलो नेक्स्ट देखो, light weight and easily to handle two wheelers have become a boon for female commuters. चलिए भाई सभी स्टूडेंट्स बताएंगे कि सेंटेंस के अंदर क्या एरर है। क्लियर है? हाँ हाँ बिल्कुल, अभी बताते हैं साहिल तुम्हें, रुको ब्लॉक कराते हैं अभी तुम्हें, सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे अभी। Light weight and easily to handle, बच्चों इजीली टू हैंडल नहीं, इजी टू हैंडल, बीच में लिखा है एंड, इधर आपका adjective है, तो यहाँ भी क्या आएगा, adjective आएगा, इजीली नहीं इजी टू हैंडल, तो यहाँ पे भी आप लोगों को adjective की ज़रूरत है। देखो ये adjective लिखा है, इसकी ज़रूरत है, इजी टू हैंडल हो जाएगा। फर्स्ट पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी। Light weight and easy to handle two wheelers, दो व्हीलर्स को, टू व्हीलर को हैंडल करना लाइट वेट और इजी होता है, have become a boon for female commuters. Next देखिए, she is as good if not better than he. <coughs> क्या एरर है सेंटेंस के अंदर <coughs> बताओ। देखो बच्चों एज एज पूरा लिखोगे ना, आप लोग जानते हो कि एज एज क्या करता है, पॉजिटिव डिग्री को कनेक्ट करता है, तो पूरा पेयर यूज करोगे ना, as as, as good as, ठीक है, खाली एक एज लगा के तो बात नहीं। जब भी आप लोगों के पास ऐसे नजर आए ना क्वेश्चन, ऐसे बहुत पूछे जाते हैं, एक एज लगा रखा है एक एज गायब कर रखा है, तो वो लगाना ज़रूरी है। तो यहाँ पे she is as good as, ठीक है, तो फर्स्ट पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी। क्लियर है सबको बात यहाँ तक? ठीक है।
क्लियर है सबको बात यहाँ तक? तो ये बात आप लोगों को ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, all your attempts are daring but this one is certainly the more daring. कह रहा है कि तुम्हारे सारे ही अटेम्प्ट्स डेयरिंग हैं, लेकिन जो ये वाला है ये निश्चित तौर पे डेयरिंग है सबसे ज़्यादा। मतलब तो बताओ सेंटेंस के अंदर क्या एरर है, सेंटेंस के अंदर क्या एरर है? <coughs> तो यहाँ पे स्टूडेंट्स कह रहे हैं, देखो भाई यहाँ पे आप लोगों का, आप लोग जानते हैं कि सुपरलेटिव डिग्री से पहले हम द का यूज़ करते हैं। पहली बात तो ये कि द के बाद देखो कंपैरेटिव डिग्री नहीं आती है। दूसरी बात ये यहाँ पे आप सारे अटेम्प्ट्स में से एक अटेम्प्ट की बात कर रहे हो, तो जब हम दो से ज़्यादा में से किसी एक की बात करते हैं then we use superlative degree. तो यहाँ पे मोर का कोई काम नहीं है, यहाँ पे क्या आ जाएगा, मोस्ट डेयरिंग आ जाएगा। सी पार्ट में आप लोगों की एरर हो जाएगी, द मोस्ट डेयरिंग। देखिए बच्चों सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस हैं सारे। मेंस में इस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों के पूछे जाते हैं, बिल्कुल अच्छा लेवल आप लोगों को बेसिक टू एडवांस यहाँ पे कराया जा रहा है। बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा, वीडियो के एंड तक बने रहा करो। जो बच्चे लाइव नहीं देख पाते सेशंस को किसी भी वजह से, वो रिकॉर्डेड फॉर्म में बाद में ज़रूर देखा करो। पूरी प्लेलिस्ट आप लोगों के पास है, पूरा ए टू जेड बैच आप लोगों के पास है। इसमें थ्योरी पढ़ाई जा रही है, प्रैक्टिस कराई जा रही है, प्रॉपर पढ़ के यहाँ से अपने नोट्स बना सकते हो और काफ़ी कुछ अपनी अपनी प्रैक्टिस को और अच्छा कर सकते हो, अपनी चीज़ों को और बढ़ा सकते हो, अच्छा कर सकते हो। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो। आ, <laughs> बिल्कुल, this is the more difficult sum I have ever solved within five minutes. कह रहा है कि ये सबसे डिफिकल्ट सम था जो अभी तक I have ever solved within five minute, जो अभी तक मैंने पाँच मिनट में सॉल्व किया है। तो ज़्यादा किए उनमें से एक था, फिर से अगेन वही कि आप लोगों का द है, तो द के बाद कंपैरेटिव डिग्री तो नहीं आएगी, है ना। तो यहाँ पे आप लोग क्या करोगे, मोर डिफिकल्ट नहीं मोस्ट डिफिकल्ट सम हो जाएगा। वेरी नाइस, जिन भी स्टूडेंट्स ने यहाँ पे मोस्ट आंसर किया है सभी का आंसर बिल्कुल सही है। प्रदीप, पूजा, चंद्र, आरफुल, ठीक है, इन सभी बच्चों का आंसर बिल्कुल सही है। ठीक है, ब्लॉक तो तुम्हें कराना पड़ेगा साहिल, ठीक है, अभी मैं इधर से नहीं कर पा रही हूँ, नहीं कर सकती हूँ, लेकिन ये ख़राब बच्चे आते हैं बीच बीच में माहौल को ख़राब करने, लेकिन हम भी अपनी ज़िद पे अड़े हैं कि हमें पढ़ना है तो पढ़ना है। यहाँ पे जो बच्चा मेरे पास पढ़ने आ रहा है, जो क्राउड यहाँ पे जुड़ा हुआ है SSC abhinay maths पे, वो बच्चे वो हैं जो रेगुलर बैठ के नोट्स बना रहे हैं, अपना रजिस्टर साथ लेके बैठते हैं। इनको पढ़ना है तो पढ़ना है, इनको फ़र्क नहीं पड़ता। अब दो चार बच्चे ख़राब आ जाएंगे तो इन इनकी वजह से इनकी पढ़ाई थोड़ी ना डिस्टर्ब हो जाएगी।
मेरे ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप किसी भी तरह के मैसेजेस कीजिए, है ना, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ना है। आपका ही टाइम ख़राब हो रहा है, आप यहाँ अपना टाइम ख़राब कर रहे हैं। एक एजुकेशनल चैनल है और आप इस तरह के क्वेश्चन आंसर्स यहाँ पे कर रहे हैं, तो आप ही अपना टाइम ख़राब कर रहे हैं, आंसर तो आपको नहीं मिलेगा, ये आप भी जानते हैं। बिना मतलब अपना टाइम ख़राब कर रहे हो और कुछ नहीं हो रहा है इससे। ऐसे बतेरे चैनल हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं यूट्यूब पे, वहाँ जाके आंसर करो। ज़्यादा ही दिक्कत है तो फिर बहुत आंसर करने वाले भी ऐसे बहुत लोग मिल जाएंगे जो आपका आंसर कर भी देंगे, बट यहाँ पे कोई दिमाग ख़राब करने से आपको फ़ायदा नहीं है, बिना मतलब बच्चों को भी डिस्टर्ब कर रहे हो, है ना। अभी इनको ब्लॉक कराते हैं, सारे क्वेश्चन इनको यहीं पूछने हैं आके, अभी अभी बताते हैं इनको कैसे क्वेश्चन आंसर होता है। तो इसीलिए यहाँ पे आप लोगों का फर्स्ट ऑप्शन में करेक्ट आंसर हो जाए, फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। भाई यहाँ पे पढ़ने आते हैं बच्चे, पढ़ने दिया करो। सिंसियर बच्चे मिलते हैं मेरी क्लास में हमेशा, कभी भी कमेंट बॉक्स उठा के देख लेना, मौज मस्ती को मैं एंटरटेन नहीं करती हूँ कभी भी, ऐसे स्टूडेंट्स को एंटरटेन नहीं, क्योंकि पढ़ाने पे फोकस है, मेहनत कर रहे हैं, हम भी मेहनत कर रहे हैं, आप भी मेहनत कर रहे हैं, तो पढ़ने की वजह से कर रहे हैं ना, ताकि सिलेक्शन हो सके। भाई चलो एमटीएस का एग्जाम आ रहा है तो नरेशन वॉइस पहले कर लेते हैं, मेरे को क्या फ़र्क पड़ रहा है, मैं जब मर्जी करा दूँ, लेकिन बच्चों की डिमांड है कि मैम यहाँ से क्वेश्चन आना है तो प्लीज़ इसको पहले करा दो, तो कोई बात नहीं बच्चों, कराना तो है ही, पहले कर लो या बाद में कर लो, आप ही का फ़ायदा है अगर आप एमटीएस से पहले पहले चैप्टर्स दोनों हो जाएंगे तो। तो मैं खुद सोच रही हूँ कि पहले आपको नरेशन वॉइस करा दूँ ताकि एग्जाम में थोड़ी हेल्प मिल जाए। हम आपके लिए सोच रहे हैं, आप हमारे लिए सोच रहे हो, आप अपनी अपने लिए सोच रहे हो, प्रैक्टिस कर रहे हो, तैयारी कर रहे हो। दो चार बच्चे आगे सारा क्लास की मूड को, माहौल को, सबको बिगाड़ देते हैं, है ना। इनको और कोई चैनल्स तो मिलते नहीं है ये सब करने के लिए, ये एजुकेशनल चैनल्स ही मिलते हैं जहाँ पे बच्चे बैठ के पढ़ रहे होते हैं, ठीक है भाई। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में बच्चों। और जिन भी बच्चों को, जैसे आप लोगों का बच्चों ए टू जेड बैच तो चल ही रहा है, ये चलता रहेगा, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ये आप लोगों का चलता रहेगा कंप्लीट। यहाँ पे सिलेबस आप लोगों को करवाया जाएगा। उससे अलग आप लोगों को अगर यहाँ पे पेड बैच के साथ जाना चाहते हो तो आप यहाँ पे जा सकते हो। इंग्लिश स्पेशल बैच है जिस जिसके साथ अगर आप इसमें एनरोल करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे वोकैब का बैच जो है वो बिल्कुल फ्री मिल जाएगा। वोकैब का बैच साथ में फ्री हो जाएगा अगर आप इस बैच के अंदर एनरोल करते हैं तो, ठीक है। तो ये आप यहाँ से abhinay maths से बाकी सारे डिटेल्स आप लोगों को मिल जाएंगी, कॉम्प्रिहेंशन पार्ट वगैरह पूरा इसमें कवर कराया जाएगा। इस बैच को भी आप ले सकते हैं। कंप्लीट तैयारी, PDFs, printable sheets and all सब कुछ इसमें प्रोवाइड कराया जाएगा। वो क्या आपकी क्लासेस में सुबह चलती है नौ बजे, फोर्टी फाइव सेशंस हो चुके हैं, सिक्सटी कराने हैं, तो बाकी के सेशंस को आप लाइव पकड़ सकते हो, जितने हो चुके हैं वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में सभी मिल जाएंगे। प्रदीप प्रदीप एक बार मेरे को ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है, आप एक बार मेरे को क्वेश्चन बता देना, है ना, we will discuss. चलो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। थैंक यू सो मच, है ना, फॉर वॉचिंग दिस सेशन। प्यार बनाए रखिए इस तरह से अपना, और ज़रूर से नेक्स्ट अब हम अभी हम एडवर्ब करेंगे, और फिर एडवर्ब के बाद, क्योंकि adjective और एडवर्ब दोनों साथ साथ हो जाए तो, क्योंकि काफ़ी जगह आज भी आपने देखा कि adjective की जगह एडवर्ब लगाना था, एडवर्ब की जगह adjective लगाना था, तो वो सब चीज़ें थी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you so much, bye bye, take care of yourself.